हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? होप आप अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो होने जा रहा है कि हम लोग जो है बहुत ही यूनिक सी जो है आउटलाइन कैसे क्रिएट कर सकते हैं Resolume के अंदर। बट हम लोग कोई प्लगइन यूज करने वाले नहीं है, कोई आउटलाइनर यूज करने वाले नहीं है। सिंपल मेथड होने वाला है, बिना किसी प्लगइन्स के जो है हम लोग आउटलाइन यूज करेंगे, क्रिएट करेंगे और बहुत ही अच्छे जो है स्मूथ तरीके से उसको रन भी करके देखेंगे। तो चलिए वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आप सबसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यार देखो, वीडियोस इतनी मेहनत करके हम लोग वीडियो बनाता हूँ आपके लिए, तो यार प्लीज़ अगर वीडियो को देखते हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दें। और आज जो भी आप वीडियो देखोगे तो प्लीज़ उसको लाइक जरूर करें और एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर करके जाएं। इससे होता आपको, आपका फ्री में है, आपको कुछ नहीं रहेगा, लेकिन इससे क्या होता है कि वीडियो जितना आप ज़्यादा कमेंट करेंगे या जितना ज़्यादा आप लाइक करेंगे वीडियोस को, तो उतना ही वीडियो जो है ज़्यादा लोगों के पास पहुंचेगी। तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो ज़रूर करें चैनल को। तो चलिए बिना किसी देरी के आगे बढ़ते हैं वीडियो में। तो चलिए मैं यहाँ पे आ गया हूँ अपना Resolume के जो इसके ऊपर स्क्रीन पे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से कंपोजिशन से जो है वो न्यू कर लेते हैं। 9020 1080 की कंपोजिशन मैंने ली है यहाँ से। तो सबसे पहला काम यहाँ से मैं सोर्स जो है सॉलिड कलर देता हूँ, ठीक है। अब मैंने Layer वन पे सॉलिड कलर डाला, इसका कलर जो है हम लोग व्हाइट कर देते हैं, ओके। तो कुछ स्लाइड आउटपुट में जाते हैं, एडवांस सेटिंग्स में जाते हैं। यहाँ से मैं क्या करता हूँ, कुछ आउटपुट के अंदर ही स्लाइस बना लेता हूँ लाइक दिस, और इसको Duplicate करते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जो है स्लाइस क्रिएट कर सकते हैं, जो भी चाहें। वीडियो को प्लीज ना पूरा ध्यान से देखना और आप कर पाओगे, बहुत ही इजी है, बट थोड़ा सा रहेगा कि आपसे अगर वीडियो को ध्यान से देखोगे तो जल्दी ही आप कर पाओगे, ठीक है। तो मैंने चार सिंपल सी स्लाइसें बनाई है यहाँ पे। तो अब क्या करते हैं, इन चारों स्लाइसों को यहाँ से मैं सिलेक्ट करता हूँ, इनपुट में जाता हूँ और जो है मैच आउटपुट शेप, जो कि आपको पता है कि मैच आउटपुट शेप करना होता है, राइट। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो आप मैं अभी इसको आपको बनाने जा रहा हूँ, इसको आप बनाने के लिए इस, चाहे तो किसी पर्टिकुलर एक Layer के ऊपर भी काम कर सकते हैं और दूसरा आप इसके ऊपर जो है कंपोजिशन पे भी कर सकते हैं। तो मैं आपको Layer पे बना के दिखा रहा हूँ, तो Layer पे ही हम लोग सारे इफेक्ट वगैरह जो भी है अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, यहाँ से जाते हैं हम लोग जो है इफेक्ट में, तो यहाँ से स्लाइस ट्रांसफॉर्म लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैंने स्लाइस ट्रांसफॉर्म लिया, कहाँ पे डाला, ड्रैग किया मैंने Layer के ऊपर, Layer नंबर वन पे, जहां मैंने सॉलिड कलर डाला है। तो यहाँ से स्लाइसें लेते हैं, slice and drop and layer. तो ये देखिए यहाँ पर देखो चार अलग अलग हम मेरे पास स्लाइसें आ चुकी है। इसको बड़ा साइज कर लेते हैं, अभी हमें उसकी तो जरूरत नहीं है आई थिंक। तो इसको मॉनिटर को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है, तो आपको देखने में सही रहेगा। चलिए यहाँ पर आपने जो है इसको फिल ही रखना है। ओके, अब आगे का काम करते हैं। इफेक्ट एंड प्रीसेट में जाता हूँ, यहाँ से मैं लेता हूँ क्रॉप, ठीक है। तो सिंपल, अब मैं क्रॉप को थोड़ा सा जो है समझना पड़ेगा आपको। यहाँ पर आपके पास left, right, top and bottom, ये चार जो है आपको अलग-अलग पॉइंट्स दिए हुए हैं। सबसे पहले तो आपको इन्वर्ट करना है इसको, ठीक है जी। इन्वर्ट करने के बाद आप पहले लेफ्ट पे बात करेंगे। अब मेरा ध्यान यहाँ देखें कि अ, सबसे पहले मैं इसका बॉर्डर बनाता हूँ। मैंने इन तीनों स्लाइस को ध्यान नहीं देना है, इसके ऊपर ही ध्यान देना है। मेरा फोकस किस पे रहेगा, लेफ्ट के जो विंग के ऊपर रहेगा, ठीक है। तो इसी के ऊपर हम लोग काम करेंगे। तो सबसे पहले लेफ्ट को जो है थोड़ा सा इस टाइप से बढ़ाते हैं। आप यहाँ पर देखिए लाइन क्रिएट हो गई। आपको जितनी बॉर्डर की थिकनेस चाहिए आप उसको उतना ही बढ़ाएंगे, ध्यान रहे, ठीक है। तो यहाँ से मैंने इसको बढ़ा लिया इस टाइप से। और राइट साइड में भी जो है, अभी तो राइट को छोड़ देते हैं, अभी टॉप से आते हैं। तो टॉप से क्या करता हूँ, उतना ही बढ़ाता हूँ जितना मुझे चाहिए, जिस साइड से मुझे बॉर्डर अपना क्रिएट करना है। आई थिंक ट्वेंटी पिक्सल्स, ठीक है, बराबर है। अब बॉटम से नीचे की टाइप से भी मैं क्या करता हूँ, ये देखिए इसको अपने अकॉर्डिंग उतना बढ़ा लेता हूँ जितना मेरे को रिक्वायरमेंट। ये बॉर्डर अलग बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं उसको छोड़ दो, लेकिन आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ ध्यान देना है किस पे, वन जीरो सिक्स जीरो, ठीक है, इसी के ऊपर आपने इसको ध्यान देना है। तो आपका ये तीन, तीन पार्ट बन चुके हैं। चौथा पार्ट अब राइट की बात करते हैं। अब राइट को आप लेकर आओ इस साइड में, ठीक है, अब राइट को लेकर आओ, आपने किसी और पार्ट पे ध्यान नहीं देना, सिर्फ और सिर्फ साइड के जो एक विंग्स हम जो जिसका ऊपर जो विंग्स रेडी कर रहे हैं उसी पे ध्यान देना है, ठीक है। चलिए ये मेरा बॉर्डर यहाँ पर क्या हुआ, लेफ्ट का क्रिएट हो चुका है। ओके, देन मैं एक क्रॉप और लेता हूँ। अब मेरा सेकंड जो है टारगेट रहेगा सेंटर का स्क्रीन, ठीक है। तो सेंटर पे हम लोग जो है बॉर्डर क्रिएट करेंगे। इन्वर्ट किया है मैंने, करने के बाद आप फिर लेफ्ट में जाएंगे। अब आपने और किसी पे ध्यान नहीं देना है, सिंपल आपने किस पे ध्यान देना है, सेंटर पे। तो सेंटर का जो है अपने अकॉर्डिंग है, जो इसकी थिकनेस जितनी आप चाह करना चाहो उतनी कर सकते हो, अपने अकॉर्डिंग है, ठीक है। देखिए ये हो गया। अब उसके बाद जो है वो टॉप पे आ जाओ, टॉप से भी आप जितना थिकनेस इसको देना चाहो दे सकते हो। आप बॉटम से आ जाओ, और बॉटम से जो है जितना इसको थिकनेस देना चाहो, ये इसी पे ध्यान देना है, ध्यान रहे इसी पे ध्यान देना है हमने। तो ठीक है, बॉटम पे भी हमने इसको ओके कर लिया। अब बात करेंगे राइट की, तो राइट पे आ जाओ। राइट को मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा माइनस करके यहाँ तक लेके आता हूँ, तो मेरा ये जो है सेंटर का बॉर्डर क्रिएट हो चुका है। अभी ये लेफ्ट और राइट के दो बॉर्डर हमारे पास बचे हुए हैं, ठीक है। तो मेरा, मैं अपने अकॉर्डिंग जो है चाहे इसकी थिकनेस कम करूं, इसकी ज्यादा करूं, कम ज्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकता हूं, ठीक है। नंबर थ्री पे दोबारा फिर हम लोग जो है लेके चलते हैं इसको, और यहाँ से इन्वर्ट करता हूँ। देन उसके बाद हम, हमारा जो फोकस रहेगा वो डीजे कंसोल, डीजे बूथ के ऊपर रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग जो है इसको थोड़ा लेफ्ट को बढ़ाते हैं लाइक दिस, इतना, इतनी थिकनेस बहुत है। एंड राइट से भी मैं इसको बढ़ा लेता हूँ, कर लेता हूँ, इतने थिकनेस ठीक है। अभी आप चाहे तो टॉप से चले जाएं, टॉप से जो है वो नीचे की तरफ आना पड़ेगा आपको, और ये देखिए जैसे जैसे आएंगे आप टॉप पे आ जाएंगे, और उसके बाद जो है आप बॉटम से जो है इसको क्रिएट कर सकते हैं। चलिए मेरे पास तीन जो बॉर्डर है वो रेडी हो चुके हैं। अब तीन करने के बाद मेरा लास्ट एंड फाइनल रह गया फोर्थ नंबर, ये वाला, ठीक है। तो इसको भी हम लोग कर लेते हैं, इन्वर्ट किया सबसे पहले, और लेफ्ट से जो है मैं सबसे पहले क्रिएट करता हूँ इस साइड का पार्ट, ठीक है। इतनी थिकनेस बहुत है आई थिंक। और राइट से भी मैं क्या करता हूँ, इसको इतना कर लेता हूँ, टॉप से भी कर लेते हैं लाइक दिस, और बॉटम से भी। तो देखिए इस टाइप का जो है मेरे पास ये बॉर्डर यहाँ पर क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अब ये क्रिएट होने के बाद में आपने काम क्या करना है, ये सभी सारा कुछ हो गया। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले अ, अगर आपके पास कुछ और पिक्चर है, वीडियोस है तो ठीक है, अदरवाइज मैं आपके लिए एक पिक्चर देता हूँ आपको सिंपल सी। आ, मेरे पास गोल्डन ग्रेड ग्रेडियंट है कुछ इस टाइप का, तो मैंने ये ग्रेडियंट डाला यहाँ पे। ग्रेडियंट डालने के बाद यहाँ पर जो है कुछ आप सेटिंग कर सकते हो, इसको आप गूगल से डाउनलोड भी कर सकते हैं, हो जाएगा।
सिंपल है। और इसको आप स्केल पे लेके जाएं थोड़ा सा, लाइक दिस। ओके, स्केलिंग करने के बाद यहाँ रोटेशंस पे आए। रोटेशंस पे आने के बाद में आपको एक छोटा सा काम और करना है। यहाँ से जेड पे जो है, जेड रोटेशन पे जो है आपने टाइमलाइन लगा देना है। अब टाइमलाइन लगाने के बाद इसकी स्पीड को आप इंक्रीज कर सकते हैं लाइक दिस। इफेक्ट में जाते हैं, यहाँ से हम लोग जो है एक इफेक्ट लेते हैं ब्लर, ठीक है। तो नॉर्मल जो है हम लोग ब्लर डालते हैं इसके ऊपर। आप ये जो ब्लर है आप सबसे टॉप पे लेके जाएं, ठीक है। तो यहाँ से ब्लर का जो रेडियस है आप बढ़ा सकते हैं लाइक दिस। आपको जितना ब्लर रखना है उसके अकॉर्डिंग यहाँ से रख लें। ये देखिए, ओके, ठीक है। तो यहाँ से हमने अब इसको ब्लर को जो है बढ़ा लिया है। आप चाहे तो यहाँ से इसको बंद भी कर सकते हैं जब चाहें, और जब चाहें इसको प्ले कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हमने कुछ स्केलिंग किया और इसकी स्पीड को इंक्रीज कर लिया, ठीक है, लाइक दिस। तो यूनिक सा बॉर्डर आपके सामने यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। उसके बाद चाहे आप तो इसके अंदर कोई विजुअल्स डालें या कुछ भी डालें, वो तो आप कर ही सकते हैं, इतने एक्सपर्ट हैं आप, ठीक है। और ऐसे ही मान लीजिए कुछ और विजुअल्स, जैसे मैं एक दो विजुअल्स और यहाँ देखता हूँ, कुछ मिल जाए मुझे अच्छा सा, वो, वो विजुअल्स इस Layer के ऊपर जो भी आप विजुअल्स डालेंगे या कुछ भी आप क्रिएट करेंगे वो यहाँ पर आपके सामने आ जाएगा। जैसे ये मैंने विजुअल्स डाला, विजुअल्स डालने के बाद आप यहाँ से थोड़ा सा इसको स्केल कर लें, अच्छा रिजल्ट आएगा लाइक दिस, ओके। और अगर इसको रोटेशन भी आप करना चाहें तो भी आप कर सकते हैं। जेड पे जो है रोटेशन कर लें, टाइमलाइन पे चले जाएं और ये आपका रोटेशंस बन जाएगा। तो ये थोड़ा सा अच्छा इफेक्ट देने लग जाता है आपको, लाइक दिस, ओके। और इसके अलावा और भी बहुत से इफेक्ट्स हैं, जैसे ये इफेक्ट हैं, इसके अंदर मैंने सिंपल पीएनजी फाइल यूज की है। अगर मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ और यहाँ रोटेशन में जाकर जो है इसको जो है रोटेट कर लेते हैं हम लोग टाइमलाइन पे, तो कुछ ऐसा इफेक्ट यहाँ पर आपके पास सामने आ जाएगा। इसकी थोड़ी सी स्पीड को इंक्रीज करूँ तो लाइक दिस, और इसकी ये देखें तो आप जो है मल्टीप्लाई जो है इफेक्ट ले सकते हैं इस टाइप से, अब इसको यूज करना है तो यूज भी आप सिंपल तरीके से कर सकते हैं। आपने ऑलरेडी जो है कितनी स्लाइसें बनाकर रखी हुई है, इसके ऊपर आप विजुअल्स डालें, कहीं पर भी ऊपर की साइड में आप विजुअल्स डालेंगे, ठीक है। तो अभी यहाँ पर तो आपका शो नहीं हो रहा, लेकिन आउटपुट में जाएंगे, आउटपुट में जाने के एडवांस सेटिंग्स, ये आपके जो है आउटपुट के अंदर जो है स्लाइसें ऑलरेडी बन चुकी है। आप क्या करेंगे, यहाँ से एक न्यू स्लाइस बनाएंगे, सॉरी स्लाइस बनाएंगे इसके ऊपर, और यहाँ पर जाकर Layer नंबर 1 सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। Layer नंबर 1 जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो आपके चारों तरफ ये बॉर्डर क्रिएट हो जाएगा, आपका बॉर्डर बन जाएगा, ठीक है, लाइक दिस। और यहाँ से अगर मैं स्क्रीन 1 देखता हूँ तो देखिए मेरा जो है बॉर्डर कुछ इस टाइप का है। आप ऊपर जो भी विजुअल्स डालना चाहें, कोई भी कुछ भी करें तो उससे आप कर सकते हैं। और दूसरा इनके कलर्स वगैरह जो है अगर आप चेंज करना चाहें तब भी आप कलर्स चेंज कर सकते हैं, देखिए, ठीक है। और लाइक दिस, ओके। और दूसरा अगर इसी के ऊपर आपने कुछ और कलर्स डालने हैं तो आप कलर इफेक्ट यूज कर सकते हैं यहाँ का। होप आप सबको ये जो वीडियो है बहुत ही अच्छा लगा होगा। आप अपने तरीके से जो है जितना उसका थिकनेस चाहिए उसके अकॉर्डिंग जो है आप अपना क्रिएट कर सकते हैं। अब बहुत ही कोई थर्ड पार्टी प्लगइन्स की जरूरत नहीं है आपको, बहुत ही सिंपल वे है। और जैसे जैसे आप स्लाइसें वहां पर क्रिएट करेंगे, आपको राउंड में चाहिए तो आप स्लाइस को जो है राउंड में क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे वहां पर स्लाइस चाहिए वैसे आप पहले स्लाइसें बनाएं, देन स्लाइसें बनाने के बाद में जो है आप यहाँ पर अपना क्रिएटिविटी करें। तो जैसे आपको स्लाइसें होंगी आपकी वैसे का वैसा जो है आपका आउटलाइन क्रिएट हो जाएगी। तो बहुत ही अच्छी यूनिक सी जो है आउटलाइन जो है क्रिएट कर पाओगे कुछ ऐसे तरह से। तो जैसे कि मैंने वीडियो में स्टार्टिंग में बोला, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करके जाएं और एक प्यारा सा कमेंट भी जरूर करके जाएं। तो मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए take care and bye bye.